तो दोस्तों, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको फ्यूचर नोटिफिकेशन मिलते रहें।
हेलो फ्रेंड्स, हम आगे बढ़ जाते हैं। इस वीडियो में आपका जागना बहुत ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर बहुत से इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हम डिस्कस करने वाले हैं। देखिए क्या है, थर्ड वीडियो अपना ये है, नोट्स आपको पता ही है, वेबसाइट पे मिल जाएंगे आपको। कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन, सॉल्यूशन की कॉन्सेंट्रेशन का मतलब क्या है, रफली आप माने तो मात्रा एक किस्म से ये पूछ रहा है, सांद्रण जिसको बोलते हैं। तो कॉन्सेंट्रेशन का मतलब होता है कि देखिए सॉल्यूशन है उसमें दो चीज़ें हैं, एक तो सॉल्यूट है, दूसरा क्या है, सॉल्वेंट है। तो कितना सॉल्यूट प्रेजेंट है सॉल्यूशन में, उसी को उसको क्या बोलते हैं, कॉन्सेंट्रेशन। याद रहे दोस्तों, सॉल्वेंट की नहीं, सॉल्यूट की। तो हम कहेंगे amount of solute present in solution या इन सॉल्वेंट, एक ही बात है, ऐसे लिख सकते हैं हम। सॉल्यूशन के अंदर कितना सॉल्यूट प्रेजेंट है उसको क्या बोलते हैं हम, कॉन्सेंट्रेशन बोलते हैं। दोस्तों अगर आपको ये कहा जाए कि 5% कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन है, तो इस बात का मतलब ये हुआ कि 5% आपके पास सॉल्यूट है और 95% आपके पास क्या है, सॉल्वेंट है। तो अब सवाल ये उठता है कि इस कॉन्सेंट्रेशन को हम एक्सप्रेस कैसे करेंगे। तो सबसे जो मोस्ट कॉमन मेथड है वो है परसेंटेज मेथड। तो concentration of solution is explained by percentage method, ये सबसे मोस्ट कॉमन मेथड है। देखिए तीन तरीके इसके हो सकते हैं अपने पास, mass by mass, mass by volume और वॉल्यूम बाय वॉल्यूम। तो पहला जैसे है मास बाय मास परसेंटेज, तो इसको कैसे लिखेंगे, डब्लू अपॉन डब्लू, यानी ग्राम में। तो इसका मतलब है कि कितने ग्राम सॉल्यूट प्रेजेंट है 100 ग्राम सॉल्यूशन या सॉल्वेंट के अंदर। इस बात का मतलब क्या है, अमाउंट ऑफ सॉल्यूट, और ये किस में है, in grams, present in 100 gram of solution या सॉल्वेंट। इसको हम क्या कहेंगे, मास बाय मास। अब देखिए ये प्लस वन प्लस टू में आगे आता रहेगा, सॉल्यूशंस पूरी यूनिट आएगी टेन प्लस टू में, लेकिन अब अगर सारी पढ़ लेंगे तो प्लस टू में क्या पढ़ेंगे। तो यहाँ पर जितने आपके लिए काम का है उतना ही मैं आपको बता रहा हूँ नाइन्थ और टेंथ लेवल तक का।
अगर इसको एक्सप्लेन करना पड़े, हमसे कोई कहे कि मास परसेंटेज ये है, मास परसेंटेज वो कैसे लिखें, फार्मूला क्या हो, तो हम लिखेंगे अमाउंट ऑफ सॉल्यूट, और ये सॉल्यूट किस में है, ग्राम में, अपॉन अमाउंट ऑफ सॉल्यूशन, ये भी किस में है, ग्राम में, परसेंटेज के लिए इनटू क्या कर देंगे, 100। तो ये है mass percentage, mass by mass. दूसरा क्या है, mass upon volume, means M upon, ये एम क्या डब्लू मान रखा हमने, डब्लू अपॉन वी। तो ये देखिए ऊपर वाला क्या है, डब्लू, मीन्स ये ग्राम में है, और वॉल्यूम ये वॉल्यूम्स में है, यानी कि 100 एम एल। तो अब लिखने की जरूरत नहीं, आपको पता चली गया। यहाँ मतलब क्या होगा, इसमें amount of solute in gram, क्योंकि ये डब्लू है, प्रेजेंट इन 100 ग्राम की जगह पर क्या आएगा, 100 मिलीलीटर, क्योंकि वॉल्यूम है। मास बाई वॉल्यूम परसेंटेज का फॉर्मूला क्या बनेगा, अमाउंट ऑफ सॉल्यूट ये ग्राम में ही रहेगा, अब ये वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन आ जाएगा एम एल में इंटू 100। तीसरा जो टाइप है इसकी वो है volume upon volume percentage method, means V upon V, V है दोनों। सिंपल है, कितना एम एल सॉल्यूट यानी कितने मिलीलीटर सॉल्यूट प्रेजेंट है 100 मिलीलीटर सॉल्यूशन में, यानी कि amount of solute in millilitre upon amount of solution millilitre into 100 करते ही क्या आ जाएगा, आपका परसेंटेज आ जाएगा। इस तरह से ये मोस्ट कॉमन मेथड था परसेंटेज मेथड, जिसकी 3 टाइप्स हमने पढ़ी, कौन कौन सी, mass upon mass, mass upon volume और वॉल्यूम अपॉन वॉल्यूम। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों अब हम ऐसे टॉपिक पर आ गए हैं, ये लगातार 9th में, 10th में, 11th में, 12th में आता ही रहेगा। जो पहले पढ़ा वो भी, अब जो पढ़ रहे हैं ये भी, और इसको थोड़ा सा आगे डिटेल में पढ़ेंगे, और प्लस वन टू में तो बहुत ज़्यादा डिटेल में हमने इसको पढ़ना पड़ेगा। फिलहाल इससे पहले कि हम इन सबको अलग-अलग पढ़ें, इकट्ठे तीनों के डिफरेंस देख लेते हैं, आपको क्लियर हो जाएगा कि ये क्या चीज़ें हैं। तो ट्रू सॉल्यूशन है, कोलोइड है, सस्पेंशन है, इनके बारे में आगे भी इनकी प्रॉपर्टीज़ भी पढ़ेंगे हम। कोलोइड की विशेषकर पढ़ेंगे, ये प्लस टू क्लास तक इम्पोर्टेंट है। इनकी प्रॉपर्टीज तो यहीं पर आ जाएंगी, उनसे अपना काम चल जाएगा। देखिए ये सॉल्यूशन की अलग-अलग टाइप हैं और इनमें मेन डिफरेंस पार्टिकल साइज का ही मानिए आप, उसके बेस पर आगे की प्रॉपर्टीज अलग-अलग डिफर होती चली जाती हैं। तो ट्रू सॉल्यूशन वो हैं जिनमें पार्टिकल्स का साइज बहुत कम होता है, बहुत लेस होता है, जिसके कारण वो हमें दिखाई ही नहीं देते हैं। ट्रू सॉल्यूशन। इससे पहले कि आप और ज़्यादा कंफ्यूजन में पड़ें, सबसे पहले मैं आपको इनके एग्जाम्पल बता देता हूँ।
हमने साल्ट सॉल्यूशन लिया, मीन्स पानी था, पानी में नमक डाल दिया, उसको घोल दिया, तो वो जो है वो अपने पास ट्रू सॉल्यूशन है, यानी कि उसमें आपको अलग से पार्टिकल्स दिखाई नहीं देने वाले हैं सॉल्ट के। कोलोइड जैसे मिल्क है, जैसे इंक है, ये चीज़ें क्या हैं, कोलोइडल सॉल्यूशन में आती हैं। सस्पेंशन जैसे घर पे आपने शिकंजी बना ली, पानी में नींबू डाला तो वो अलग से आपको पार्टिकल्स दिखाई देंगे उसके, या फिर पानी में आपने ऑयल डाला अलग से दिखाई देंगे, तो वो चीज़ क्या होती है, सस्पेंशन होती है। अब ये तो हुई समझने के लिए एक बात कि आपके मन में पहले तस्वीर क्लियर हो कि ये क्या चीज़ है। अब इनकी बेसिक बातों पर आते हैं, डिफरेंसेस पर आते हैं। तो ट्रू सॉल्यूशन में क्या है, पार्टिकल्स का साइज बहुत कम है और उस कम के कारण ही ये बात है कि वो विजिबल नहीं है। इनका जो साइज है, पार्टिकल साइज ट्रू सॉल्यूशन का, ये होता है less than ten raise to the power minus seven centimetre. Ten raise to the power minus seven centimetre से भी कम साइज होता है किसका, ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल्स का। अब अगर कोलोइड की बात करें तो इनके जो पार्टिकल का साइज है वो है ten raise to the power minus seven to ten raise to the power minus five centimetre. अब आप ये मत समझ लेना कि ये पार्टिकल का साइज बढ़ रहा है, क्योंकि मैथ्स वाले टीचर ने क्या बताया है आपको कि माइनस में फर्क होता है, माइनस वन माइनस टू, तो इन संख्याओं में माइनस में जो छोटा है वो बड़ा होता है, यानी कि जैसे माइनस थ्री और माइनस फाइव कहें तो माइनस थ्री इज बिगर। खैर हम मैथमेटिक्स नहीं पढ़ रहे हैं तो वापस आते हैं। पार्टिकल्स का साइज ये है। सस्पेंशन में क्या है, और बड़े, यानी कि more than ten raise to the power minus five centimetre, ये पार्टिकल्स का साइज रहेगा इन तीनों में। इसके बाद हम बात करेंगे विजिबिलिटी की। सॉल्ट सॉल्यूशन हमने लिया तो सॉल्ट सॉल्यूशन में जब आप सॉल्यूशन बना लेते हैं तो सॉल्ट के पार्टिकल्स आपको अलग से दिखाई नहीं देंगे, मींस इनके पार्टिकल्स विजिबल नहीं होंगे। तो पूरा नहीं लिख रहा हूं मैं, केवल हिंट से ही लिख रहा हूं, पार्टिकल्स नॉट विजिबल। कोलोइड की बात करें, अगर आप नेकेड आई से देखना चाहें, जैसे मिल्क है तो उसमें पार्टिकल्स आपको अलग-अलग दिखाई नहीं देंगे, इंक है, ब्लड है तो इसमें आपको अलग-अलग पार्टिकल्स दिखाई नहीं देंगे। लेकिन हाँ, अगर हाई पावर का माइक्रोस्कोप है तो फिर आप ये पार्टिकल्स अलग-अलग देख सकते हैं। जैसे ब्लड है, अगर उसका सैंपल आप पावर का माइक्रोस्कोप है तो फिर आपको दिखाई दे सकते हैं कि ये रेड ब्लड सेल्स हैं, ये वाइट ब्लड सेल्स हैं, इस टाइप से।
तो हम कह सकते हैं क्या particles can be seen under powerful microscope. अगर माइक्रोस्कोप पावरफुल है आपके पास तो पार्टिकल्स आप देख सकते हो। सस्पेंशन का क्या है इसमें, तो नेकेड आई से आप देख सकते हो। जैसे वाटर में आपने सैंड मिला दिया, पानी में रेत मिला दिया, आपको पार्टिकल्स दिखाई देंगे। या फिर आपने नींबू मिला दिया, लेमन, तो लेमनोइड जो शिकंजी हम बनाते हैं तो वहाँ आपको दिखाई देंगे वो पार्टिकल्स। यानी कि particles can be seen with naked eye, किसी माइक्रोस्कोप की ज़रूरत नहीं है, आपको वैसे ही दिखाई दे जाएगा। नेक्स्ट प्रॉपर्टी की बात करते हैं। ट्रू सॉल्यूशन जब आप ले लेते हैं तो किसी भी टाइप का फिल्टर पेपर यूज़ करें, आप उसको डालेंगे तो पार्टिकल्स अलग नहीं हो पाएंगे। आपने जैसा ऊपर डाला सारा का सारा नीचे आएगा, पूरा का पूरा फिल्टर हो जाएगा। मीन्स जो फिल्ट्रेशन है वो इसकी पॉसिबल नहीं है फिल्टर पेपर से। फिल्टर पेपर से तो इनकी भी पॉसिबल नहीं है, लेकिन हाँ अगर पार्चमेंट पेपर है इसके द्वारा इनकी फिल्ट्रेशन हो सकती है बाय पार्चमेंट पेपर। जहाँ तक इनकी बात है तो यहाँ तो जो नॉर्मल है मीन्स ऑर्डिनरी फिल्टर पेपर, इससे भी इनकी फिल्ट्रेशन हो सकती है। इसके बाद अगर हम बात करें इनकी पार्टिकल्स की सेटल होने की, तो ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल्स क्या होगा, कभी भी सेटल डाउन नहीं होंगे। मीन्स साल्ट सॉल्यूशन आपने बना दिया तो ऐसा नहीं होगा कि आप उसको एक दिन रख दें, दो दिन रख दें तो पार्टिकल्स नीचे आके सेटल हो जाएं, ऐसा नहीं होगा। इसमें जो है, इसमें नॉर्मली तो इसमें भी नहीं होगा, लेकिन अगर आप कोई स्टेबलाइजर मिलाते हैं मीन्स या फिर सेंट्रीफ्यूगेशन करते हैं, जैसे दूध होता है उससे मक्खन निकाला जाता है तो क्या करते हैं, उसको घुमाते ही तो हैं, सेंट्रीफ्यूगेशन, उसके द्वारा इसमें हो सकता है। और इसकी जहाँ तक बात है तो नॉर्मली जैसे पानी और रेत है तो कुछ समय के बाद वो बैठ जाएगा, सेटल डाउन होगा। यानी कि इसमें क्या हुआ, particles are not settled down, particles settle down नहीं होते। इसमें क्या होगा, सेटल्ड हो सकते हैं बाई कैसे होंगे, या तो स्टेबलाइजर, कोई आपको केमिकल डालना पड़ेगा जो स्टेबल बना सके, और सेंट्रीफ्यूगेशन। अब सेंट्रीपीटल, सेंट्रीफ्यूगल, ये चीज़ें आप प्लस वन में पढ़ेंगे फिजिक्स में, ये फोर्सेज होते हैं अलग-अलग। जैसे दूध का सेंट्रीफ्यूगेशन तब किया जाता है तब उसमें से मक्खन निकलता है, जैसे घरों में करते हैं, तो उसके द्वारा इसके पार्टिकल सेटल हो सकते हैं। जहाँ तक इनकी बात है तो ये तो नॉर्मली सेटल हो जाते हैं, means particles are easily सेटल्ड डाउन। अब एक और इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी की अगर बात करें हम डिफ्यूजन की, तो ट्रू सॉल्यूशन जो है उनमें डिफ्यूजन क्या होता है, फास्ट होता है। इनमें क्या होता है, स्लो होता है। इनमें कोई डिफ्यूजन नहीं होता है। ट्रू सॉल्यूशन में क्या है, फास्ट डिफ्यूजन। डिफ्यूजन आप पहले पढ़ ही चुके हैं, अब हर वीडियो में क्या बताना है, हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ मूवमेंट। इसमें क्या होगा, इसमें है स्लो डिफ्यूजन, और इसमें क्या होगा, नो डिफ्यूजन। तो ये प्रॉपर्टीज हैं इनकी। एग्जाम्पल हम कर ही चुके हैं, जैसे सॉल्ट सॉल्यूशन है, ये इसका एग्जाम्पल है। नेक्स्ट अगर कहें तो ब्लड, इंक, मिल्क, ये इसका एग्जाम्पल है। इसमें क्या है, जैसे सैंड एंड वाटर सॉल्यूशन, ये इसका एग्जाम्पल है। या शिकंजी जो होती है लेमोनेड, वो भी इसका एग्जाम्पल है। तो ये ट्रू सॉल्यूशन, कोलोइड और सस्पेंशन के बीच में डिफरेंस थे। अब देखिए अलग-अलग क्वेश्चन आपसे ये पूछ सकते हैं। अब मान लिया एग्जाम में आ गया, बोर्ड एग्जाम में आ गया, ट्रू सॉल्यूशन की प्रॉपर्टीज लिखिए। तो ये हैं, यही प्रॉपर्टीज हैं कि पार्टिकल्स का साइज क्या है, विजिबिलिटी इनकी क्या है, फिल्ट्रेशन क्या है, सेटल डाउन होते हैं या नहीं, डिफ्यूजन कैसा है, और इनका एग्जाम्पल हो तो गई, सिक्स सेवन पॉइंट्स हो गए अपने ये। इसी तरह सस्पेंशन की आप ये लिख देंगे। कोलोइड्स में कुछ एक दो और नई बातें भी आएंगी, इसलिए नेक्स्ट वीडियो में कोलोइड की प्रॉपर्टीज़ को हम डिस्कस करेंगे, जिसमें ब्राउनियन मोमेंट या फिर आपकी टिंडल इफेक्ट या इलेक्ट्रोफोरेसिस, ये चीज़ें आएंगी। तो चैनल को देखते रहिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।